अध्यायो सर्वस्मै मुनिये नमः, सर्वस्मै मुनिये नमः। जितने भी आचार्य उपाध्याय साधु, उनके लिए नमोस्तु। और आज मैं प्रत्याख्यान विधि को ले रही हूँ। प्रत्याख्यान भी एक आवश्यक है, छह आवश्यक क्रियाओं में उसी के अंतर्गत है आहार प्रत्याख्यान आदि की विधि। तो जैसा कि अनगार धर्मामृत में और आचार सार में बहुत ही स्पष्ट वर्णन आया है कि साधु जो आहार को उठते हैं, और मैंने अपनी परंपरा में शुरू से ही आचार्य श्री शांतिसार महाराज जी की आहारचर्या देखी है। एक महीने तक उन थलगिरी में रह कर के उनको एक दो बार जल लिया देखा है, और पहले भी नीरा में बारामती में दर्शन किया है तो भी आहारचर्या देखी है। और साथ ही वीर साज के संग में बाईस महीने तक रहने का सौभाग्य मिला, और आचार्य शिवसाज महाराज, धर्मसाजी महाराज के साथ तो अनेकों वर्ष रही हूँ। तो जो संघ में चर्या पाई और जो मूलाचार अनगार धर्मामृत और आचार सार में जो क्रियाएं हैं उसके अनुसार ये संघ में परंपरा रही है कि साधु आहार को जब उठते हैं, टाइम अपना प्रायः देखा जाता है। शास्त्र में तो लिखा हुआ है कि मध्याह्न सामयिक के बाद जो दैनिक चर्या अपनी आई है अनगार धर्मामृत में, लेकिन परंपरा में है कि मध्याह्न की सामयिक के पहले पहले ही आहार की परंपरा है। लगभग नौ बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक आहार की चर्या का काल रहता है। जैसा भी गर्मी सर्दी के अनुसार थोड़ा सा अंतर पड़ता है। तो उसमें जो है परंपरा संघ में सभी संघों में यही है आज। तो खास करके नवधा भक्ति होने के बाद प्रत्याख्यान ग्रहण करना और आहार के बाद लगे हाथ तत्काल ही वहीं मुख शुद्धि करके प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन कर लेना आदि, ये जो परंपरा है यही स्वस्थ परंपरा है। कुछ साधु अभी करने लग गए कि मंदिर में ही या गुरु के पास ही लघु सिद्ध भक्ति, लघु योग भक्ति पढ़ के प्रत्याख्यान निष्ठापन कर देते हैं आदि। तो ये क्रिया आगमोक्त नहीं है। आगमोक्त तो यही है, देखिए आप बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है अनगार धर्मामृत अध्याय नौ और श्लोक सैंतीस की टीका में बहुत साफ लिखा हुआ है कि हेयम त्याज्यम साधुना निष्ठाप्यम, साधु त्याग करे, निष्ठापित कर, निष्ठापन विधि करे। क्या किम प्रत्याख्यान आदि, प्रत्याख्यान उपोषित हुआ अथवा पहले दिन का उपवास है उसको, क्वा असनादो भोजनारंभे, भोजन के प्रारंभ में, यानी नवधा भक्ति होने के बाद भोजन के प्रारंभ में वो कया सिद्ध भक्तिया किम विशिष्टा लघ्या, लघु सिद्ध भक्ति के द्वारा प्रत्याख्यान निष्ठापन करे। प्रत्याख्यान निष्ठापन की विधि आहार के पहले वही चौके में है, जब नवधा भक्ति पूर्ण हो जाती है। और इसके लिए आचार सार में भी बहुत स्पष्ट आया है कि वर्णी पूर्ण प्रतिज्ञोथ सिद्ध भक्ति विधाय तत् प्रत्याख्यान विनिष्ठाप्य प्रेरितो भक्तदातृ भी यानी पूर्ण प्रतिज्ञा, नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद सिद्ध भक्ति करके और प्रत्याख्यान की निष्ठापना करें और फिर समान अंगुल चतुष्कांग्रा चतुष्कांत रांघ्री स्थित्वा समुद्रते। मैंने पैरों में दो, अपने दोनों पैरों में चार अंगुल का अंतर रख के खड़े होकर के मुनि आहार ग्रहण करते हैं और आर्यिकाएँ बैठकर ग्रहण करती हैं। तो ये परंपरा अपनी है। तो इसमें जो है, ये मैंने अभी दिखाया ना, वर्णी पूर्ण प्रतिज्ञोथ सिद्ध भक्ति विधाय तत् प्रत्याख्यानम विनिष्ठाप्य प्रेरित भक्त दात्र भी। ये है आचार सार का। तो आचार सार के अध्याय पाँच में और प्रश्न एक सौ चौंतीस से एक सौ छत्तीस तक ये प्रकरण आया है। तो साधु चौके में ही भोजन प्रारंभ करते समय लघु सिद्ध भक्ति के द्वारा पूर्व दिन के ग्रहण किए गए प्रत्याख्यान या उपवास का निष्ठापन करें, त्याग करें। उसकी विधि यही है कि अथ अथ नमोस्तु प्रत्याख्यान निष्ठापन क्रियायाम सिद्ध भक्ति का सर्गम करो में हम मन मन में और नौ बार नमोकार जप के लघु सिद्ध भक्ति पढ़ लेते हैं। तब सिद्धे नहीं सिद्धे संयम सिद्धे चरित सिद्धे और नानमी दंसनमी सिद्धे शीर्षाणमसामी इच्छा सिद्ध भक्ति का को तसालोच्यम आदि लघु सिद्ध भक्ति पढ़ते हैं। तो लघु लघु सिद्ध भक्ति पढ़कर प्रत्याख्यान निष्ठापन चौके में ही नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद जब खड़े होना है, हाथ धो करके तब ये विधि होती है। ऐसे आर्यिकाएँ बैठकर करती हैं, छुलक छुलकाएँ बैठकर करते हैं तो बैठकर भी न उनकी जो नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद ही, हाथ धोने के बाद लघु सिद्ध भक्ति करके प्रत्याख्यान निष्ठापन करना। मंदिर में करके नहीं जाना, पहले से गुरु के पास करके नहीं जाना। यही परंपरा स्वस्थ है आगम के परिप्रेक्ष्य में। और फिर लिखा है कि आदेयम च लघ्या सिद्ध भक्त्या प्रतिष्ठाप्यम साधना। आदेय मैंने ग्रहण कर ले, प्रत्या, प्रत्याख्यान ग्रहण करना, वो भी साधु कैसे कब? प्रत्याख्यान क्व अंते प्रक्रमात भोजन सही प्रांते। भोजन के तत्काल समाप्ति के बाद वहीं चौके में ही भोजन को पूर्ण करने के बाद मुख शुद्धि कर ली, कुल्ला कर लिया तो लगे हाथ उसी समय प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन कर लेना है, प्रत्याख्यान ग्रहण कर लेना है। तो उसमें भी शीघ्रम, आशु शीघ्रम भोजनानंतर मेव, बहुत खुलासा है कि भोजन के अनंतर ही आचार्य असन्निधौ एतद विधेयम। आचार्य की असन्निधि में, अनुपस्थिति में ही भोजन के अंतर ही प्रत्याख्यान ग्रहण कर लेवे। भोजन के अनंतर ही आचार्य की अनुपस्थिति में वहीं चौके में लघु सिद्ध भक्ति पढ़कर प्रत्याख्यान अथवा उपवास ग्रहण करने में, अर्थात अगले दिन आहार ग्रहण के पूर्व तक हमारे चतुर्विध आहार का त्याग है। तो इसका भी हेतु दिया है कि त्याग करके ही वहाँ से आए।
फिर गुरु के पास आकर के लघु सिद्ध भक्ति और लघु योग भक्ति पढ़ के पुनः प्रत्याख्यान ग्रहण करते हैं, ये परंपरा है। जिनका, जिनके सानिध्य, जिनके संग में अभी गुरु नहीं, जो स्वयं गुरु हैं, आचार्य हैं, उपाध्याय हैं तो वो भगवान के पास ग्रहण करते हैं या अपने वसतिका में ग्रहण करते हैं, परोक्ष में भगवान की साक्षी पूर्वक। तो ये यही स्वस्थ परंपरा है कि चौके में पहुँचने के बाद, नवधा भक्ति होने के बाद आहार का प्रत्याख्यान समापन, प्रत्याख्यान निष्ठापन क्रियायाम, उसका नाम प्रत्याख्यान निष्ठापन। प्रत्याख्यान को हम समाप्त कर रहे हैं जो ग्रहण किया हुआ था कल का। प्रत्याख्यान निष्ठापन क्रियायाम सिद्ध भक्ति का विसर्गम करो में हम। और वो नवधा भक्ति के बाद प्रत्याख्यान निष्ठापन करके लघु सिद्ध भक्ति बोलकर और अपनी अंजलि बाँध करके, सिद्ध भक्ति करने के बाद अंजलि बाँध करके और नवधा भक्ति से जो आहार, नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद ये क्रिया है। और आहार ग्रहण किया और लगे हाथ मुख शुद्धि करके, आहार होने के बाद मुख शुद्धि करके प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन क्रियायाम, अथ प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन क्रियायाम सिद्ध भक्ति का विसर्गम करो में हम। तो सिद्ध भक्ति कर लिया। फिर लिखा है कि गुरु के पास आकर के ग्रहण करे। सूरो पुनः बहुत साफ लिखा है अनगार नौवीं अध्याय पृष्ठ छः सौ उनचास में, मूल में, मूल प्रति हमारे पास कि आचार्य समीप सूरो पुनर्ग्राह्यम प्रतिष्ठाप्यम साधना, आचार्य के समीप आकर के पुनः ग्रहण करे प्रतिष्ठापित प्रतिष्ठापना साधु किम तत् प्रत्याख्यान आदि कया लघुया सिद्ध भक्तिया लघु योग भक्ति आदि कया। लघु सिद्ध भक्ति और लघु योग भक्ति पढ़ के पुनः गुरु के पास आकर के प्रत्याख्यान ग्रहण करें कया और पुनः सूर्य भक्तिया, सूर्य भक्ति पुनः आचार्य भक्ति पढ़ के गुरु वंदना करें। यही परंपरा स्वस्थ हमने देखी है और बराबर करते आए हैं। आज अड़सठ वर्ष हो गए आचार्य देशभूषण जी महाराज के संग में भी और सभी। अब एक बात और इसमें मैं बीच में कहूँ कि अपने यहाँ मुनियों के लिए दो परंपराएं देखी हमने। एक तो यह है आहार के लिए निकलते समय भगवान के दर्शन किया, ये तो अपने संग में आचार्य संसार से लेकर के आज तक परंपरा रही है कि प्रातः आचार्य संसार जी महाराज, आचार्य विमल शाह जी महाराज को हमने देखा है कि ये आहार के उठने के पहले मंदिर में जाते थे और उसी समय पंचामृत अभिषेक आदि देख करके शुद्धि करके मंदिर के बाहर शुद्धि कर ली और फिर आहार को उठते। आर्यकाएँ पहले से सब उपस्थित हो जाती। और आचार्य वीर साज के संग में देखा है कि सुबह ही अभिषेक देख लेते हैं, पंचामृत देख लेते थे। हम लोग भी प्रातःकाल ही पंचामृत अभिषेक सुबह देख लेते हैं। अनंतर आहार के समय शुद्धि करके मंदिर में गए और भगवान की लघु चैत भक्ति वगैरह पढ़ के वंदना कर ली। तो इसमें जो है वहाँ गुरु के पास में प्रत्याख्यान निष्ठापन की विधि नहीं है।
गुरु की वंदना कर लेते हैं, गुरु भक्ति बोलकर गुरु वंदना कर लेते हैं। और पुनः जाकर के नवधा भक्ति होने के बाद तो इसमें हेतु दिया है, आचार्य वीरसागर महाराज भी कहा करते थे। तो मान लीजिए आहार के लिए निकले, अकस्मात रास्ते में कोई मुर्दा आ गया या कोई समस्या आ गई, किसी से छू गए, स्पर्श हो गया तो आकर पुनः शुद्धि करके उठ जाते हैं आहार को। तो अगर प्रत्याख्यान समापन करके गए हैं तो पुनः आहार को नहीं उठ पाएँगे। दूसरी बात यह है कि बीच में कदाचित मरण आदि हो गया तो प्रत्याख्यान त्याग के बाद असमाधि हो जाएगी। इसलिए प्रत्याख्यान पहले नहीं लेना, मंदिर में जाकर के नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद जब आहार शुरू करते हैं, बिल्कुल चौके में निराबाध। कई बार ऐसा होता है एक चौकी से निकल कर दूसरे चौकी में जाने के प्रसंग आ जाता है, कोई कमी हो गई, कोई कारण बन गया, निकल करके गए, दूसरी बार पुनः लोगों ने पड़गान किया, दूसरे चौके में गए, ऐसी समस्या आती है, कई बार आती है। तो कुल मिलाकर नवधा भक्ति होने के बाद और जब खड़े होते हैं तो हाथ धो करके नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद जब श्रावक निवेदन कर देता है कि हे स्वामी, पहले पात्र उच्च पड़गाहन, उच्चासन और चरण प्रक्षाल, पूजन, नमोस्तु, फिर मन वचन काय शुद्ध है, मन शुद्धि, वचन शुद्धि, काय शुद्धि, आहार जल शुद्ध है, ये नवधा भक्ति हुई। नवधा भक्ति होने के बाद, हाथ धोने के बाद लघु सिद्ध भक्ति पढ़ के खड़े होकर आहार ग्रहण करते हैं। और ग्रहण करके और लगे हाथ बैठे कुल्ला किया, मुख शुद्धि की, लगे हाथ वहीं प्रत्याख्यान, अथ प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन क्रियायाम सिद्ध भक्ति का विसर्गम करो। में सब मौन से क्रिया होती है, मौन पूर्वक ही पढ़ के मन में और नौ बार नवोकार में जपा पच्चीस श्वासोच्छ्वास में और प्रत्याख्यान ग्रहण की लघु सिद्ध भक्ति कर ली। गुरु के पास आकर के पुनः लघु सिद्ध भक्ति, लघु योग भक्ति पढ़ करके अथ प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन क्रियायाम सिद्ध भक्ति का विसर्गम करो में हम नौ बार नवोकार में जप के और लघु सिद्ध भक्ति पुनः प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन क्रियायाम बोल करके और कायसर करके लघु योग भक्ति पढ़ी जाती है। ये है गुरु के पास क्रिया। फिर गुरु प्रत्याख्यान दे देते हैं। अरहंत सिद्धाचार्य उपाध्याय साक्षी पूर्वक कल तुम्हारे उपवास है या जो आहार ग्रहण करने तक का आहार चतुर्विध आहार का त्याग है, गुरु नियम दे देते हैं, प्रत्याख्यान दे देते हैं। उसके बाद जो है आचार्य भक्ति पढ़ के गुरु की वंदना करते हैं। ये क्रिया परंपरा परंपरा से हमने पाई, देखी और शास्त्र के अनुसार है। अनगार धर्मामृत अध्याय नौ में खुलासा है और आचार सार में, आचार सार में भी खुलासा है बहुत स्पष्ट।
पूज्य माता जी इसमें थोड़ा सा एक प्रश्न आता है कभी कभी कि मान लीजिए कोई शिष्य हैं जिनको सिद्ध भक्ति नहीं आती है ये विधि करनी नहीं आती है तो वो कैसे करें वहाँ?
कोई सवाल ही नहीं है, पहले से उनको सिखाया जाता है, कम से कम लघु सिद्ध भक्ति जिनको कुछ भी नहीं आता है तो भी प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन इतना लिख कर दे देते हैं, गुरु पहले से रटा देते हैं, पढ़ा देते हैं, याद करा देते हैं कि प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन क्रिया सिद्ध भक्ति का सर्गम करो में हम। और नौ बार नमोकार जप लिए तब सिद्धे नहीं सिद्धे संयम सिद्धे चरी सिद्धे नानम श्रमी सिद्धे शिष्टा स्वामी और लघु सिद्ध भक्ति पढ़ लिए इच्छा सिद्ध भक्ति। तो इतना तो याद करा ही देते हैं गुरु।
और नहीं आए तो खाली नमोकार मंत्र नौ बार पढ़ ले तो?
नहीं, सिद्ध भक्ति तो लघु सिद्ध भक्ति अनिवार्य है, पढ़ना ही चाहिए। उतना तो पढ़ने से कितने अनपढ़ साधु हो, इतना तो सिखाया ही जाता है, इतना तो याद कराया ही जाता है। जैसे नमोकार मंत्र बच्चों को घर में पढ़ाया जाता है, ऐसे साधु को दीक्षा लेने के बाद में कम से कम लघु सिद्ध भक्ति, लघु योग भक्ति आदि पढ़ाई जाती है, सिखाई जाती है। लघु सिद्ध भक्ति तो याद होना चाहिए। लघु सिद्ध भक्ति याद है और उसको पढ़ लिया तो विधान तो यही है कि तब सिद्धे नहीं सिद्धे संयम सिद्धे चरि सिद्धे नानमिदन श्रमी सिद्धे शेषा नमस्वामी इच्छायंते सिद्ध भक्ति काउसुको को तथा लोचम ये इसकी अंचलिका इतना तो सिद्ध भक्ति का पाठ सब साधु याद करते हैं। मैं समझती हूँ कोई साधु ऐसे अनपढ़ होंगे ही नहीं जिनको लघु सिद्ध भक्ति
नहीं मा, माता जी ऐसा एक महाराज जी ने बताया कि जैसे हमारे संग में बहुत अनपढ़ है माता जी उनको नहीं आता है।
नहीं, लघु सिद्ध भक्ति तो याद करानी चाहिए, पढ़ानी चाहिए, रटाना चाहिए, इतना तो होना ही चाहिए संग में लघु सिद्ध भक्ति। और फिर आगे लघु सिद्ध भक्ति और लघु योग भक्ति गुरु के पास किताब लेकर पढ़ ले। दो भक्ति, एक भक्ति तो रटा देनी चाहिए, इतनी तो याद होनी चाहिए लघु। तो सिद्धे नहीं सिद्धे, जैसे बच्चों को नमोकार मंत्र पढ़ाया जाता है, ऐसे साधु संघों में हमने देखा है कैसे अनपढ़ साधु हमारे संघ में हमने अनुभव किया है, अनपढ़ देखा है, अनपढ़ भी बिना पढ़े भी देखे हैं। कोई कोई माता जी, कोई कोई साधु पहले थे पुराने ज़माने में बिल्कुल नहीं पढ़े थे, तो भी उनको भी इतना तो रटाना ही चाहिए, पढ़ाना चाहिए। ये एक विधि है। खैर, तो इस प्रकार से ऐसे कोई साधु वर्तमान में नहीं होंगे जो बिल्कुल ऐसे हों कि जिनको जो है लघु सिद्ध भक्ति याद न हो सके। मैं ऐसा नहीं समझती। तो कुल मिलाकर के यही है। एक तो आहार को उठने की परंपरा में कह रही थी कि दो प्रकार से है। एक तो बाएँ हाथ में पीछे कमंडल लेकर के और मुद्रा रख लेते हैं पहले से ही और निकलते हैं, निकलते से एक ये परंपरा है। और एक ये है कि दाहिने हाथ में पीछे बाएँ हाथ में कमंडल लेकर निकले आहार को और वहाँ पड़गने के बाद मुद्रा लेते हैं। पड़गाहन का पड़क गए इसका चिन्ह हाथ में मुद्रा धारण कर ली। तो ये दोनों परंपराएँ चलती हैं, दोनों मैंने देखी हैं, दोनों पाई हैं, इसमें कोई खास बात नहीं है। लेकिन और आरिकाओं के लिए कोई मुद्रा की आवश्यकता नहीं, कोई कोई आरिका ऐसा मुद्रा लगा लेती है इशारा यहाँ पर, लेकिन कहीं हमारे संग में आचार्य वीर महाराज कहते थे कि आचार्य आरिकाओं के लिए कोई मुद्रा की बात नहीं है, ये परंपरागत ही चीज़ें हैं।
मुद्रा रखना आगम में कहीं लिखा है क्या?
कहीं है, हमें इस पर थोड़ा विचार करना पड़ेगा, कहीं देखने में नहीं आया, एक परंपरागत ही मुद्रा का है कि आहार की मुद्रा। तो कहीं मुद्रा लेकर ही मंदिर से निकलते हैं और कहीं पहले निकल कर जब पड़क जाते हैं तो मुद्रा रखते हैं, दोनों बातें चलती हैं संग में।
तो खास करके यह है कि प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन विधि नवधा भक्ति होने के बाद आहार शुरू करते के पहले करना करना चाहिए तत्काल। क्योंकि मान लीजिए दूसरे घर में निकल करके दूसरे जगह में जाने का प्रसंग आ जाए तो पहले नहीं करना चाहिए। हाथ धोने के बाद जब खड़े हो रहे हैं एकदम तब करना चाहिए। और लगे हाथ वहीं प्रत्य आहार के बाद मुख शुद्धि करके प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन कर दें। लघु सिद्ध भक्ति बोलकर नौवार नवोकार जब के लघु सिद्ध भक्ति पढ़ के और वहीं प्रतिष्ठापन करके फिर आकर गुरु के पास लघु सिद्ध भक्ति, लघु योग भक्ति पढ़ के प्रतिष्ठापन विधि करते हैं। यह हमने छोटी सी पुस्तक भी निकाली है, दिगंबर जैन साधुओं की Aahar Pratyakhyan Vidhi। इसमें पूरी विधि दी है और प्रमाण भी दिए हैं और भक्ति पाठ भी दिया है। इसको भी आप लोगों को देखना चाहिए, पढ़ना चाहिए। बहुत साफ साफ लिखा हुआ है कि लघु भोजन से आदौ भोजनांते च गृह्यते।
माता जी दान शासन में क्षुल्लक जी ध्यान सागर जी ने कहा है कि दान शासन ग्रंथ में मुद्रा का वर्णन आया है कि मुद्रा
उपवास और प्रत्याख्यान हो सकता है, हमें इस समय याद नहीं है। सिद्ध योग लघु भक्त्या प्रत्याख्यान आदि गृहीते लघुया तो सूर्य भक्ति सूर्य बंदो साधना। तो स्पष्ट लिखा हुआ है कि सिद्ध भक्ति पूर्वक प्रत्याख्यान का मुच्यते मने त्याग करे और पुनः लघु भोजन से आदौ लघु आयु भोजन के आदि में और भोजनांते और भोजन के अंत में भी लघु सिद्ध भक्ति पूर्वक प्रत्याख्यान ग्रह गृह्यते मने ग्रहण करे, ये आया है वर्णन। और फिर गुरु के पास लघु सिद्ध भक्ति योग भक्ति पूर्वक प्रत्याख्यान ग्रहण करे और सूर्य भक्ति आयु सूर्य भक्ति आचार्य भक्ति पढ़ के लघु आचार्य भक्ति पढ़ के गुरु वंदना करे।
मतलब चौके में तो केवल एक ही भक्ति करनी है ना, सिद्ध भक्ति, और पहले भी केवल सिद्ध भक्ति करनी है और गुरु के पास आकर के सिद्ध भक्ति और योग भक्ति।
सिद्ध भक्ति पहले और पीछे, हाँ पीछे भी सिद्ध भक्ति, लघु सिद्ध भक्ति लघु योग भक्ति। और ये जो है बड़ी भक्ति का विधान अभी आएगा ये त्रयोदशी को, जब ये मंगल गोचर मध्यान्ह जब होती है क्रिया, तो ये जो है वर्षा योग प्रतिष्ठापना निष्ठापना में बड़ी भक्ति का विधान है। ये अभी इसको हम वर्षा योग प्रतिष्ठापन विधि में लेंगे। वर्षा योग प्रतिष्ठापना विधि कल परसों हम ले सकते हैं,
माता जी आहार को जाते समय जो अंतराल पड़ता है श्रावक के घर पहुँचने तक, तो उस अंतराल को आहार में शामिल करेंगे कि नहीं?
उससे कोई संबंध नहीं,
अंतराल के समय में एक प्रश्न आया है।
नहीं वो बत्तीस अंतरा में शामिल हो जाते हैं। लेकिन उसमें जो है उसको पहले ग्रहण इसीलिए नहीं करते, प्रत्याख्यान अभी छोड़ा नहीं है, इसलिए मान लीजिए कोई किसी का स्पर्श हो गया तो उसको नहीं गिनेंगे, तो आकर सुधि वापस कर लेते हैं, फिर से उठते हैं।
हाँ, तो उसको तो, तो अंतराल को भी उसके समय को भी आहार में मानेंगे ही नहीं।
नहीं, फिर आहार त्याग ऐसा नहीं है। हमने देखा है कि आहार को निकले, किसी से स्पर्श हो गया, छू गए, कुछ भी तो आकर के वापस शुद्धि करते हैं साधु। दर्शन साधु आदि फिर से भक्ति करके और भगवान की वंदना करके आहार को निकलते हैं। इसमें तो इसलिए पहले नहीं ग्रहण करना, पहले की उसमें नहीं है। आहार शुरू करने के बाद से लेकर के वहीं आहार ग्रहण करने तक बत्तीस अंतराय और शुद्धि मानी है। वहीं पहले नहीं है, पहले का नहीं है। मान लो उधर से जा रहे हैं और सामने से कोई मुर्दा निकल रहा है, बहुत बड़े बड़े शहर हैं, एक एक किलोमीटर जाना पड़ता है, तो रास्ता मोड़ देते हैं, वापस आ जाते हैं, शुद्धि करके फिर से निकल जाते हैं।
कोई हड्डी दिख गई, कोई चमड़ा दिख गया तो
हाँ, कई बार ऐसे प्रसंग आते हैं, <clears throat> छू गए किसी से तो शुद्धि करके वापस उठते हैं। इसीलिए प्रत्याख्यान मंदिर में पहले नहीं लेना चाहिए। और एक हमने परंपरा पाई है अपने संघों में कि मंदिर के दर्शन करके ही निकलने की। आज साधु बिना कोई कोई दर्शन किए बगैर उठ जाते हैं आहार को, तो ये एक नई परंपरा अभी हमने देखा, पहले नहीं था। पहले पुराने ज़माने में आचार्य श्री शांतसार जी से लेकर के वीर सार जी, महावीर कीर्ति आदि को मैंने देखा है कि, और दक्षिण में भी परंपरा पाई थी कि मंदिर से ही आहार को उठते, शुद्धि करके मंदिर में गए, भगवान का दर्शन करके ही आहार को उठते, और सब संग संग एक साथ उठता। आचार्य महाराज आगे हैं, उनके पीछे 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 मुनि है, फिर क्रम से आरिकाएँ हैं, फिर क्रम से छुल्लक ऐलक है, क्रम से निकलने की परंपरा है, स्वस्थ परंपरा। कदाचित कदाचित कोई कारण बनता है, किसी साधु का कोई अस्वस्थ है तो उसको पहले आहार कराया उठा करके, और फिर बाद में आचार्य उठे आहार को, ऐसा भी देखा जाता है, वो चीज़ अलग है, वो अपवाद रूप है, उसकी व्यवस्था अलग है। तो मूल चित्त यह है कि गुरु के साथ में, गुरु के निकलने पर मंदिर से ही निकलने की परंपरा, मंदिर का दर्शन करके निकलने की परंपरा, यही शास्त्रोक्त है। अभी तो कोई कोई साधु जहाँ है वहीं से वसतिका से ही अपने आहार को उठ जाते हैं। कोई कोई कहते हैं चतुर्थ काल में जंगल से उठते थे आदि, तो चतुर्थ काल की बात अलग थी, वो इस जिन कल्पी चर्या अलग थी, इस स्थविर कल्पी चर्या संघ की है। संघ की चर्या में तो संघ की व्यवस्था मर्यादा जो है सोई है।
मतलब मूलाचार में भी वर्णन है कि चौके में सिद्ध भक्ति करने के बाद ही अंतराय चालू होते हैं।
हाँ, सिद्ध भक्ति के बाद ही अंतराय लेते हैं।
स्थिति भोजन मूल गुण के बाद ही।
हाँ, सिद्ध भक्ति के बाद ही यहाँ अंतराय सब ली जाती हैं। जो बत्तीस अंतराय हैं वो सिद्ध भक्ति के बाद की ही सब हैं, पहले की नहीं है। पहले से अंतराय पालन करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, तो तो बहुत हो जाएगा, तो आहार ही नहीं हो पाएगा।
तो ये आजकल तो अधिकतर साधु पहले से ही वसतिका से या मंदिर से ही सिद्ध भक्ति करके, योग भक्ति करके उठ जाते हैं।
नहीं, अधिक साधु नहीं, कोई कोई उठते होंगे।
तो साधुओं को अपनी चर्या में
मैंने जो पाया है संघों में जो परंपराएँ हैं हमने देखा है। अब यहाँ बड़े बड़े संघ आए, अभी हमने वहाँ भी देखा मांगी तुंगी में भी, तो सब साधु मंदिर का दर्शन करके उठे, चौके में ही जाकर प्रत्याख्यान विधि करते हैं। चौका में ही प्रत्याख्यान नवधा भक्ति होने के बाद उसे लिखा है, देखो आचार सार में लिखा है कि वर्णी पूर्ण प्रतिज्ञोथ, वर्णी पूर्ण प्रतिज्ञोथ सिद्ध भक्ति विधायत। जब पहले पूर्ण प्रतिज्ञा हो गई, नवधा भक्ति हो गई, ऊपर से संदर्भ जुड़ा हुआ है, आत्मा आत्मोचिता चीनो दात्र प्रक्षालित क्रमः। आत्मोचित आसन पर विराजमान हो गए हैं, बैठ चुके हैं। फिर दाता दाता ने हाथ धुला दिया है। आदि नवधा भक्ति हो गई है। पूर्ण प्रतिज्ञोथ, पूरी प्रतिज्ञाएँ हो गई हैं, नवधा भक्ति पूरी हो गई है। सिद्ध भक्ति विधाय तत् प्रत्याख्यान विनिष्ठाप्य प्रेरित भक्तधार्थ फिर प्रत्याख्यान निष्ठापना करके दाता के द्वारा प्रेरित होने पर अपने चतुरंगुल से खड़ा होवे तो रास्ते में थोड़ी खड़े होंगे। <clears throat> पहले जाकर थोड़े ही होताते हैं। तो इसमें चौके की विधि है, चौके में ही है। ये इस क्या है आचार आचार सार का?
इसलिए अगर रास्ते में कोई मुर्दा देख लिया तो अंतराय नहीं माना माना जाएगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं। रास्ते में कोई कारण बन गया, रास्ते में बहुत कारण होते हैं शहरों में। जो एक एक किलोमीटर, दो दो किलोमीटर तक शहर में आहार को जाना पड़ता था। अब जैसे दिल्ली में है, हम उठे आहार को मंदिर से और वहाँ ये बैजवाड़ा तक गए, दरियागंज तक गए, एक एक किलोमीटर जयपुर में बहुत बड़ी दूर दूर तक का आहार को जाते हैं साधु, एक एक किलोमीटर तक का हम लोग जाते थे तो एक एक किलोमीटर तक चौका होते थे।
दरियागंज तक। अब
तो बात यही है कि उसमें कुछ नहीं। तो ये आहार जो वहाँ नवधा भक्ति पूर्ण होने के बाद हाथ धो करके जब और आहार शुरू करना है तब प्रत्याख्यान निष्ठापन करेंगे और उसके बाद अंतराय लागू होंगी, उसके बाद उसके बाद अंतराय लागू होंगी, कोई भी अंतराय। तो <clears throat> इसके बाद जो है फिर आहार करके इसीलिए तत्काल आहार होने के बाद मुख शुद्धि करके लगे हाथ वहीं पर प्रत्याख्यान प्रतिष्ठापन कर देंगे लघु सिद्ध भक्ति से। फिर आकर गुरु के पास लघु सिद्ध भक्ति योग भक्ति पर करेंगे और जो स्वयं गुरु है भगवान पास कर देते हैं। यही परंपरा मैंने संघ में पाई है, यही शास्त्र में है। मूला इसमें अनगार धर्म आचार शास्त्र बहुत स्पष्टीकरण है। और और इसकी प्रतिष्ठा और लघु सिद्ध भक्ति, लघु योग भक्ति और लघु आचार्य भक्ति, ये सब मैं समझती हूँ संघ में कोई भी ऐसे इतने अनपढ़ साधु कभी भी नहीं होते हैं जो इतना भी न समझ सकें, तो थोड़ा बहुत तो करते ही हैं। और इसे हेतु दिया है अनगार धर्मामृत में कि वहीं पर भोजन के आहार के अनंतर वहीं पर लघु सिद्ध भक्ति पूर्वक प्रत्याख्यान ग्रहण करने का जो विधान है उसमें भी दिया है। प्रत्याख्यान बिना दैवात क्षीणा ही साथ विराध कहा। प्रत्याख्यान वहाँ नहीं ग्रहण किए, रास्ते में आ रहे हैं, कोई कारण बन गया, आकस्मिक दुर्घटना हो गई, मृत्यु हुई, कुछ हुआ तो विराधक माना जाएगा, उसकी असमाधि मानी जाएगी। इसलिए वहीं पर प्रत्याख्यान ले लेना, वहीं प्रत्याख्यान ग्रहण कर लेना लघु सिद्ध भक्ति पढ़ करके आहार के बाद फिर आकर गुरु के पास लेना। ये इसमें ये है श्लोक सैंतीस अड़तीस अनगार धर्मामृत का नौवीं अध्याय में सैंतीस अड़तीस श्लोक की टीका में बहुत खुलासा किया है, बहुत खुलासा किया है। इसको पढ़ करके देखना चाहिए आपको और इस पुस्तक को भी देखें आप। <coughs>
आचार्य भक्ति तो बाद में जब प्रति प्रत्याख्यान को प्रतिष्ठापन करेंगे, योग भक्ति के बाद
गुरु के पास आकर लेते हैं तो आचार्य भक्ति आचार्य भक्ति पढ़ के गुरु वंदना करते हैं, तब गुरु के पास आकर के
जब गुरु जो है, जब गुरु प्रत्याख्यान दे देंगे उसके बाद आचार्य भक्ति।
तो उसके बाद उसके बाद लघु आचार्य भक्ति पढ़ के नमोस्तु आचार्य वंदनायाम, आचार्य भक्ति का सर्गम करो में हम नौ बार नौ कार जप करके फिर आचार्य भक्ति किए। तो कई बार हमने ये भी देखा है कि संघ में जो है अनेक साधु मिलकर भी एक साथ प्रत्याख्यान विधि गुरु के पास लेते हैं और एक एक अकेले अकेले भी ले लेते हैं, अक्सर मिलकर भी ले लेते हैं। मिलकर ले लिया ज़्यादा अच्छा रहता है, बड़ा संघ है, एक एक आकर के बहुत टाइम गुरु का निकल जाता है। <coughs> तो प्रत्याख्यान लेने के बाद गुरु भक्ति पढ़ के गुरु वंदना कर लेते हैं और फिर अपने मध्यान्ह की सामायिक और अपनी अपनी क्रियाओं में लगते हैं। तो बात यह है कि ये परंपराएं तो संघ में चली आ रही हैं। अभी कुछ दिनों से हमने देखा है कुछ साधु जो गुरु के पास ही यहाँ प्रदक्षिणा देकर गुरु की वंदना किया और प्रत्याख्यान त्याग करके चले गए। तो ये अभी एक नई परंपरा चली है, पहले नहीं थी, पुरानी नहीं थी। ये कुछ साधुओं ने ये डाल दिया है, पता नहीं कहाँ से आ गई है, जो भी हो, लेकिन आगम में सम्मत और गुरु परंपरा से जैसा कि वीर सार जी, शिवसार जी, धर्मसार जी महाराज आदि के संग से हमने जो पाया और जो आगम में पाया, तो यही विधि है कि बस भगवान के दर्शन करके आहार को निकलना, अपने लघु चैत भक्ति वगैरह पढ़ के भगवान का वंदना करके निकल गए आहार को, गुरु की वंदना करके निकल गए आहार को। फिर वहाँ जाकर के नवधा भक्ति होने के बाद अंतराय लागू होंगी, बत्तीस अंतराय वहीं पर। पहले से अंतराय लागू करेंगे तो, तो आहार होना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, कोई भी समस्या आ जाएंगी। तो इसलिए वहीं, इसीलिए वहीं जाकर प्रत्याख्यान लेना नवधा भक्ति के बाद, और आहार के बाद लगे हाथ प्रत्याख्यान ग्रहण कर लेना। प्रत्याख्यान त्याग किया पहले, फिर ग्रहण कर लिया, फिर आकर गुरु के बाद पुनः लिया, गुरु भक्ति पूर्वक वंदना की। और ये तो दैनिक रोज की क्रिया है। अब जो है वर्षा प्रतिष्ठापन निष्ठापन में कुछ इसमें बड़ी भक्तियों के विधान है, वो आगे हम उसको आगे लेंगे, वर्षा प्रतिष्ठापना की विधि में उसको लेंगे। तो मेरी समझ में तो यही आया है और परंपरा भी यही है। और आगम के परिप्रेक्ष्य में आप अनगार धर्मामृत की नौवीं अध्याय का स्वाध्याय बारीकी से करें और अनगार धर्मामृत का इसका आचार सार का, तो इसमें आपको बहुत स्पष्टीकरण मिलेगा। और गुरु परंपरा के अनुसार मैंने जो बताया है ध्यान रखें। पहले से पहले ही प्रत्याख्यान स्थापना नहीं करनी चाहिए मंदिर में या गुरु के पास, नौधा भक्ति के बाद ही चौके में ही करना चाहिए और वहीं लगे हाथ प्रत्याख्यान ले लेना चाहिए। यही स्वस्थ परंपरा, आगम परंपरा, आगम के अनुरूप परंपरा है और अपनी गुरु परंपरा है। नमस्ते।